Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Indian post office में बहुत सी अलग अलग पोस्ट होती है जिनके लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज़ होता है, लेकिन हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं postman भर्ती से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अगर आप इंडियन post office में या भारतीय डाक विभाग में postman की जॉब चाहते हैं या आप postman जॉब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहते हैं, देन video को एंड तक देखिएगा। हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं इसेंशियल क्वालिफिकेशन। वैसे मैंने आपको यहाँ पर देख रहे हैं मेंशन कर दिया है, आफ्टर 10th एंड 12th आप postman बन सकते हैं। एंड अदर रिक्वायरमेंट्स रहती है या नहीं, ये भी हम आगे video में डिस्कस करेंगे। Age limit क्या रहती है, अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो application fees क्या रहेगी, मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट कितने तरह से होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, प्रोबेशन पीरियड एंड सैलरी, ये सारे पॉइंट्स हम एक एक करके इस video में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप भारतीय डाक विभाग में postman या डाकिया की पोस्ट चाहते हैं या इसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो video को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं postman जॉब के बारे में या postman पोस्ट के बारे में। सो, हिंदी में हम इसको डाकिया कहते हैं। General central service group C की ये पोस्ट है, non gazetted non ministerial post रहती है। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की, postman बनने के लिए आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहती है 10th और 12th पास। ये यहाँ पर 10th और 12th इसलिए मैं मेंशन कर रही हूँ बिकॉज किसी किसी सर्कल में मैंने सर्च किया है, चेक किया है, जो नोटिफिकेशंस देखे हैं तो किसी किसी सर्कल में आफ्टर 10th आप postman पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं और किसी सर्कल में आप आफ्टर 12th। ज़्यादातर जो सर्कल्स हैं जो नोटिफिकेशन रिलीज़ होते हैं आफ्टर 12th आप postman पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही कम एक दो सर्कल से नोटिफिकेशन मैंने देखा है कि उसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th पास मांगी गई है, लेकिन ज़्यादातर चांसेस हैं, ज़्यादातर कंडीशन में मिनिमम क्वालिफिकेशन 12th पास रिक्वायर्ड रहती है postman पोस्ट के लिए। इसके साथ ही आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज भी होना चाहिए, या हो सकता है कि आपसे सर्टिफिकेट मांगा जाए। तो अगर आप postman के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वैसे सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड बहुत कम सर्कल से मैंने देखा है कि सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड है, ओनली बेसिक नॉलेज देखी जाती है, लेकिन फिर भी अगर सर्टिफिकेट मांगते हैं तो आप 2 से 3 महीने का कोई भी सर्टिफिकेट कोर्स आप कर सकते हैं कंप्यूटर में। इसके साथ अगर आप जिस भी सर्कल से अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। The student should have studied the local language up to 10th standard. 10th class तक आपने वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपने पढ़ी हुई हो। जैसे कि अगर मध्य प्रदेश, यूपी की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें तो जो लोकल लैंग्वेज हिंदी है, 10th स्टैंडर्ड तक आपका जो हिंदी है वो एज अ सब्जेक्ट आपका रहा हो, आपने पढ़ी हो, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट अब हम बात करेंगे एज लिमिट की। postman पोस्ट के लिए जो एज लिमिट रखी गई है वो 18 टू 27 ईयर रखी गई है। Minimum age 18 and maximum 27 year, ये जनरल कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली जो रिलैक्सेशन दिया जाता है, ओबीसी कैंडिडेट को 3 इयर्स का, एससी एसटी कैंडिडेट को 5 इयर्स का एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 टू 15 ईयर का, अकॉर्डिंग टू आपकी कैटेगरी पर डिपेंड करेगा। सो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली रिलैक्सेशन मिल जाएगा, लेकिन अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपको 18 टू 27 ईयर रखी गई है। इसके बाद हम बात करेंगे सैलरी की। postman की जो सैलरी रहती है, स्टार्टिंग जो सैलरी रहेगी इनिशियल, वो पे मैट्रिक्स लेवल 3 से 21,700 से 69,100 रहती है। postman की जो पोस्ट है ये ग्रुप सी की पोस्ट है, सो ग्रुप सी की जो इनिशियल सैलरी रहेगी पे मैट्रिक्स लेवल से 21,700 से रहती है। अब हम बात करेंगे भर्ती के बारे में। postman की जो भर्ती रहती है ये प्रोसेस क्या रहती है, method of recruitment. So postman post पर भर्ती के लिए काफ़ी अलग-अलग तरह से भर्ती की जाती है। इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट भी रहती है एंड प्रमोशन के थ्रू भी भर्ती की जाती है, डेपुटेशन, एब्जॉर्प्शन, ये सभी टाइप्स आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं किस किस तरह से भर्ती की जाती है। इनको हम आगे एक्सप्लेन करते हैं एक एक करके। जैसे कि 25% तो यहाँ पर जो भर्ती होती है postman पर प्रमोशन के थ्रू होती है, वो भी seniority cum fitness of multitasking staff of the recruiting postal division. Okay, so 25% तो यहाँ पर पोस्टल डिवीज़न की जो रिक्रूटिंग उसके एमटीएस की जो पोस्ट रहेगी उस पर सीनियरिटी कम फिटनेस के बेस पर रहती है। अगर फिर भी 25% फिल नहीं हो पाती हैं तो बची हुई जो वैकेंसी रहती है एंड 25% जो वैकेंसी है उनको postal division on the basis of limited departmental competitive examination के थ्रू 25% यानी ये भी प्रमोशन से भरी जाती हैं, लेकिन लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के बेस पर ये फिल की जाती हैं। इसके बाद जो बची हुई वैकेंसीज रहती हैं, अगर वो फिल नहीं हो पाती हैं तो जो बची हुई वैकेंसीज हैं वो भी अगेन प्रमोशन के through multitasking staff of railway mail service division of the circle on the basis of limited departmental competitive examination के थ्रू भरी जाती हैं। अब जो बची हुई वैकेंसीज रहती हैं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू यानी ओपन मार्केट जो रहता है जिसमें सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं जब भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज होता है। ओके, सो अभी हमने स्टेप बाय स्टेप सारा जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो देख लिया है। अब हम यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में कि सीधी जो भर्ती रहती है वो किस तरह से होती है। तो यहाँ पर जो पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन आप अभी देख रहे हैं, इसमें आपका जो postman की पोस्ट पर जो डायरेक्ट भर्ती रहती है, इसमें जो एग्जामिनेशन होता है paper first, paper second and paper third, तीन पेपर आपके होते हैं, जिसमें पेपर फर्स्ट जो रहेगा वो, अ, कॉम्पिटिटिव रहेगा, पेपर सेकंड क्वालिफाइंग नेचर का रहता है और पेपर थर्ड भी क्वालिफाइंग नेचर का रहता है।
पेपर फर्स्ट एमसीक्यूज टाइप्स रहता है, पेपर सेकंड सब्जेक्टिव होता है एंड पेपर थर्ड आपका कंप्यूटर पर होता है। जैसे कि इसमें बेसिक रिक्वायरमेंट रहती है, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज, सो इसमें आपका थर्ड पेपर कंप्यूटर पर होगा। एंड सिलेबस के बारे में जब भी वैकेंसीज आती हैं तो आप इसका डिटेल सिलेबस चेक कर सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका सिलेबस पर एक सेपरेट वीडियो अपलोड करूं तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा अगर कमेंट करेंगे तो मैं इसके, अ, सिलेबस पर भी एक डिटेल वीडियो अपलोड कर दूंगी। मार्क्स की अगर हम बात करें तो पेपर फर्स्ट आपका 100 मार्क्स का होता है, पेपर सेकंड 60 मार्क्स का एंड पेपर थर्ड 40 मार्क्स का। ड्यूरेशन 90 मिनट का टाइमिंग आपको पेपर फर्स्ट में मिलता है, 45 मिनट्स की टाइमिंग आपको पेपर सेकंड एंड 30 मिनट की टाइमिंग आपको पेपर थर्ड में मिलती है। लैंग्वेज ऑफ क्वेश्चन पेपर, तो आप इंग्लिश या हिंदी किसी भी लैंग्वेज में दे सकते हैं। इसके अलावा जो भी जिस भी सर्कल से आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उस लैंग्वेज में आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे क्वालिफाइंग मार्क्स की, तो इसमें S C S T candidate के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स रहते हैं ईच पेपर, हर एक पेपर में, यानी तीनों पेपर के अलग-अलग 33%, फॉर ओबीसी कैंडिडेट के लिए 37% एंड अदर जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 40% क्वालिफाइंग मार्क्स हैं। आपको 40% रिक्वायर्ड रहते हैं क्वालिफाई करने के लिए। ओके, सो ये तो था एग्जामिनेशन पैटर्न, किस तरह से आपका एग्जाम होता है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में। अब examination, uh, for paper first will be conduct for all candidate, सभी कैंडिडेट के लिए पेपर फर्स्ट देना होता है। पेपर फर्स्ट में आपका जो परफॉर्मेंस रहेगा उसके बेस पर शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी। Paper second and paper third में आप अपियर हो सकेंगे। अब paper first, second and third में जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे उन कैंडिडेट को फाइनल, अ, मेरिट तैयार की जाती है सिलेक्शन, क्योंकि paper second and third qualifying nature के हैं। सो फाइनल जो सिलेक्शन रहेगा वो आपके पेपर फर्स्ट के मार्क्स के बेस पर मेरिट तैयार की जाएगी। लेकिन इनको क्वालिफाई करना भी ज़रूरी है, जो इनको, अ, paper second and third qualify नहीं करते हैं वो डिस्क्वालीफाई कर दिए जाते हैं। ओके, सो ये था पूरा प्रोसेस, अ, postman पोस्ट के बारे में डिटेल, postman भर्ती कैसे होती है, किस किस तरह से होती है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, फुल इंफॉर्मेशन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिए, किसी भी पोस्ट के बारे में आप इंफॉर्मेशन चाहते हैं, मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगी। Thank you.